हाय एवरीवन, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ आप लोग अच्छे होंगे। तो फ्रेंड्स, आज हम लेकर आए हैं restaurant style matar paneer की रेसिपी। उम्मीद है कि आज की रेसिपी आपको पसंद आएगा। चलिए फ्रेंड्स, बनाना शुरू करते हैं। तो इसके लिए मैंने एक पैन ले लिया है। पैन में दो से तीन चम्मच तेल डालेंगे। तेल को बढ़िया से गर्म कर लेंगे मीडियम टू लो फ्लेम पर। पनीर के पीसेज इस तरह से डाल देंगे एक एक करके और मीडियम टू लो फ्लेम पर थोड़ा देर फ्राई कर लेंगे, हल्का सा कलर चेंज होने तक। आप देख पा रहे हैं। वीडियो को एंड तक देखें, आपको रेसिपी बहुत पसंद आएगा। इस तरह से आप देख पा रहे हैं पनीर का बढ़िया सा कलर आ गया है। इतना ही तक हमें फ्राई करना है एक किनारे करके। इस तरह से बाहर निकाल लेंगे और एक बोल में पानी लेंगे, पानी में पनीर को डाल देंगे। पानी में पनीर डालने से होगा क्या, पनीर सॉफ्ट बनेगा, हार्ड बिल्कुल भी ना होगा। तो चलिए अब हम आगे की तैयारी कर लेते हैं। तो इसी पैन में दो मीडियम साइज़ के प्याज ले लेंगे। प्याज को इस तरह से आप देख पा रहे हैं लंबे लंबे हल्के मोटे मोटे मैंने कट कर लिया है। इसे डाल के थोड़ा देर तेल में मिला लेंगे इस तरह से। साथ ही एक इंच अदरक का टुकड़ा इस तरह से दो भाग में और एक गांठ लहसुन के कली के इस तरह से छिलका उतार के इसे साथ में ही थोड़ा देर भून लेंगे, हल्का सा प्याज का कलर चेंज होने तक। आप देख पा रहे हैं प्याज का जैसे ही कलर चेंज होगा, साथ ही एक बड़े साइज के टमाटर हमने कट करके डाल दिया है। इसे भी साथ में बढ़िया से मिक्स कर लेंगे और ढक्कन लगाकर लो फ्लेम पर टमाटर प्याज को हल्का सा सॉफ्ट कर लेंगे। तो देख पा रहे हैं फ्रेंड्स, प्याज टमाटर हल्का सा सॉफ्ट हो गया है। थोड़ा देर और हम सॉफ्ट कर लेंगे। जैसे ही बढ़िया से सॉफ्ट हो जाए इस तरह के होते ही गैस का फ्लेम बंद कर देंगे और एक किनारे इस तरह से कर देंगे ताकि प्याज टमाटर में जो भी एक्स्ट्रा तेल हो अलग हो जाए। इस तरह से थोड़ा देर करके छोड़ देंगे और तेल जब अलग हो जाए तो इस तरह से किनारे करके निकाल करके मिक्सर जार में डाल देंगे और हल्का सा ठंडा करके थोड़ा सा पानी डाल के पेस्ट बना लेंगे। इसी पैन में दो से तीन चम्मच फिर से तेल डालेंगे और कुछ खारा गरम मसाला ले लेंगे। एक तेज़पत्ता, एक दालचीनी, एक बड़ी इलायची, दो छोटी इलायची और चार से पाँच काली मिर्च डाल देंगे तेल में और एक चम्मच जीरा और सबको थोड़ा देर पका लेंगे। ध्यान रहे फ्रेंड्स, यहाँ पे गैस का फ्लेम एकदम लो रखना है और थोड़ा देर एक मिनट तक लगभग पका लेंगे मसाले को। तो साथ ही यहाँ कुछ मसाला ऐड करेंगे, सूखा मसाला एक चम्मच कश्मीरी मिर्च और एक चम्मच मिर्च पाउडर, एक चम्मच धनिया पाउडर और एक चम्मच काली मिर्च जीरा साथ में ही है दोनों। एक चम्मच चिली का भी पाउडर ले लेंगे और आधी चम्मच हल्दी पाउडर। सबको बढ़िया से इस तरह से मिक्स कर लेंगे। थोड़ा देर मिक्स करते ही जो हमने प्याज टमाटर का पेस्ट बना करके रेडी किया था इसे डाल देंगे मसाले में और बढ़िया से मसाले के साथ मिक्स कर लेंगे। इस तरह से आप देख पा रहे हैं। कश्मीरी मिर्च मैंने कलर के लिए डाले हैं, इससे तीखा नहीं होता है।
और मसाले वाले जार को थोड़ा सा पानी डाल करके धो करके इसे भी डाल देंगे। अब देख पा रहे हैं इस तरह से डाल करके मीडियम टू लो फ्लेम पर लगभग तीन से चार मिनट तक भून लेंगे मसाले को। साथ ही नमक भी डाल देंगे टेस्ट के अकॉर्डिंग। थोड़ा देर मसाले का जब भी कलर चेंज हो जाए उतना ही तक हमें भून लेना है। अब देख पा रहे हैं मसाले का कलर चेंज हो गया है। तो साथ ही एक कप हम यहाँ पे मटर डालेंगे, ये फ्रेश मटर है। और इसे भी साथ में मसाले के साथ बढ़िया से मिक्स कर लेंगे। एक बार आपको याद दिला दूँ, अगर मेरे चैनल को अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी कर लीजिए। और मेरी रेसिपी पसंद आए तो लाइक शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। तो इस तरह से ढक करके लगभग दो से तीन मिनट तक मटर को हल्का सा सॉफ्ट कर लेंगे। अब देख पा रहे हैं दो से तीन मिनट होते ही फिर से ढक्कन हटाकर थोड़ा देर भून लेंगे। यहाँ पे लगभग दो से तीन मिनट तक मटर को मसाले के साथ बढ़िया से भून लेंगे। साथ ही गरम मसाला पाउडर डालेंगे आधी चम्मच और दो मिनट तक फिर से हल्का सा भून लेंगे। अब जो हमने पनीर को पानी में डाला था, इस तरह से पनीर लेंगे मुट्ठी में, इस तरह से निचोड़ करके पनीर को डाल देंगे और सारे पनीर को निचोड़ निचोड़ के मसाले में डाल देंगे और मसाले के साथ पनीर को इस तरह से मिक्स करते हुए मिक्स कर लेंगे। यहाँ पे अब हमें भूनना नहीं है क्योंकि मसाले मटर को हमने अच्छी तरीके से भून लिया है। तो एक बड़े साइज़ के मिर्च ली हमने, इस तरह से चार भाग में चीरा लगा करके डाल दिए और आधे कप हम पानी लेंगे। ग्रेवी के हिसाब से आप पानी ले लीजिए, कम ज़्यादा कर सकते हैं। और ढक्कन लगा करके दो थोड़ा देर पका लीजिए। तो देखिए फ्रेंड्स, पनीर हमारा लगभग पक चुका है। तो ढक्कन हटा दिए हमने इस तरह से। अब यहाँ पे धनिया पत्ता डालेंगे और गैस का फ्लेम बंद कर देंगे और थोड़ा देर ठंडा होने देंगे। इसके बाद हम सर्व करेंगे। तो चलिए फ्रेंड्स, सर्व कर लेते हैं। अब देख पा रहे हैं कितना टेस्टी और कितना टेम्पटिंग लग रहा है। एक बार इस तरीके से आप ज़रूर ट्राई करें, सच बनिए फैमिली में सबको बहुत पसंद आएगा। होटलों और रेस्टोरेंट जैसा घर पे ही matar paneer बनाएं और इंजॉय करें और फैमिली में सबको खिला करके खुश रखें। उम्मीद है कि आज की रेसिपी आपको पसंद आया हो। पसंद आया हो तो प्लीज़ लाइक शेयर करना बिल्कुल ना भूलें और कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं कि आज की रेसिपी आपको कैसा लगा। फिर मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ। तब तक के take care, bye, thank you.